शब्द एक ध्वनी नहीं है या केवल कुछ ध्वनियों के मिलन से बना नहीं है जिसे हम किसी वस्तु, व्यक्ति या भाव को पुकारते हैं शब्द की शक्ति हनंत है, वही नाद है, वही भ्रम है, उसकी उर्जा असीमित है परन्तु, उसका प्रयोग हमारे चायन पर है जब एक माता अपने संतान को प्रेम से हाय कहती है उसकी उर्जा होती है कि उसकी संतान को किसी की कुद्रिश्टी ना लगे परन्तु जब एक दुखी पीड़ित करने वाले को हाय देता है तो वो शाप बन जाता है शब्द की शक्ति को पहचानी है सदैव सोच समझ कर आप तोल कर प्रयोग करें जीवन में सार्थक्ता आनी प्रारंब हो जाएगी इस हफ़ते से साथों दिन रात आठ बजे